नमस्कार दोस्तों आज हम अनेलेसिस करेंगे एक और पाम का और जानेंगे इस पाम की खास बातें तो यह हैं around 34 years old और यह जानना चाहते हैं कि इनकी दूसरी शादी अगर यह करती हैं तो कैसी रहेगी और life आगे कैसे चलेगी और financially भी कुछ problems हैं तो उनका आगे कैसे रहेग एक पिंक और येलो करड़ का mixture type दिखाई देता है पिंक हात धन को attract करता है पर येलो साथ साथ थोड़ा सा शाररी कमजोरी खून की कमी इस चीज़ को भी तरशाता है अब हात में देखें तो यहां पर यह square hand है square hand वाले लोग काफी मेहनती होते करमट होते हैं और जीवन में थोड़ा सा मुश्किलों का सामना उन्हें जादा करना पड़ता है as comparative to rectangular hand अब क्या है कि हात में यहां पर देखें तो M का चिन जब बनता है तो यह रेखा थोड़ी सी हलकी हो रही है हात में भाग गया रेखा एक तो हलकी है जब हात में भाग गया रेखा इतनी हलकी होती है picture में capture नहीं हो पाती तो इंसान के जीवन में रुकावटे जादा आती है सब कुछ होता है इंसान के पास लेकिन ऐसा लगता ह विए पास कुछ भी नहीं, मेरे पास अपना अर्जित किया हुआ, अपना बनाया हुआ कुछ नहीं है, मैं दूसरों पर डिपन हूँ या आज मेरे पास है तो 10,000 रुपे है, कल मैं एकदम खाली खड़ी हूँ, इस टाइप से फीलिंग आती है, तो ये एम का चिन देखे, अ माइन लाइन और लाइफ लाइन सब को रिप्रेजेंट करता जो मेज़र हमारी 4-5 लाइन ती सब को लेके चलता इसलिए हम इस तरह को काफी महत्रपून बनते हैं, अब हाथ में चले, लिए मञिट ठाएंगल की ओर तो देखे यहां पे ग्रेटर ठाएंगल तो बन रहा है ini और यहां पर भाग्य रेखा बहुत हलकी होने की वज़े से फोटो में विजिबल नहीं है, यहां पर हो सकता है कि एक छोटा सा ट्रेंगल और बन रहा हो, जो बन करता हो, ऐसे लोगों इस तरह की जब ट्रेंगल होता है, तो बैंक बैलेंस थोड़ा होता है, पैसे की दिक्कत इन्होंने बोली ही है, तो बैंक बैलेंस की दिक्कत आती है या खर्चे करने का खर्चे लगे रहते हैं जिसकी वज़े से सेविंग्स कम हो पाती है और धंकी दिजोरी की बात करें तो यहां पर अगें रेखा इस तरह से जैसे देखें हलकी रेखा है इस तरह से बन रहे हैं लेकिन यहां पे खुले होने की कारण खचे लए रहेंगे फिर भी लेकिन ऐसा नहीं है हात में बहुत सारी अच्छी चीज़े में हैं जो कि हम आगे वीडियो में डिसकस करेंगे अब हाथ में चलें जीवन की ग्राफ की और तो यहां से इस तरह ऐसे चल रहा है और आगे जीवन में बड़ोतरी भी होती रहेगी हाथ में बहुत ज़्यादा कोई cuts crosses नहीं दिखाए देते हैं अब चलते हैं उंगलियों की और उसके लिए दूसरा picture लेते हैं एक चीज और यहां पर देखिए गुरू की फिंगर है इंडेक्स फिंगर है यहां पर तिल है तो जब भी ऐसा तिल होता है तो इंसान के जीवन में उसकी एक तरह से पीट पीछे बुराई मिलना थोड़ा समान हानी होना प्रतिष्टा को हट पहुशना इस तरह की चीजें फेस करनी पड़ती है जीवन में अब देखिए हाथ में उंगलियां जो हैं एक दम मजबूत और गठीली उंगलिया है ऐसा हाथ वर्गाकार शोड़ी में आता है स्कुएर्ड हैंड है जैसे हमने पाम भी देखा था स्कुएर्ड है ऐसे लोगों में टैलेंट कूट-कूट के भरा होता है उनके अंदर कहना चाहिए संपन प्रतिभा के स्वामी होना एक तरह से अच्छी नॉलिज पाना एक तरह से अच्छा ब्रेंड लॉजिक पावर्स अच्छी होती हैं और कहीं नहीं समाज में यह कुछ कर्व दिखाने की इच्छा भी रखते हैं ऐसे लोग खाली नहीं तो सूरें इनके अंदर टैलेंट कूट-कूट के बरा हो और यहां पर देखें तो यह फिंगर का थोड़ा सा जुकाव इधर की और है तो भगवान में काफी मन होता है रिलीजिस माइंड होते हैं और यह देखें दोनों फिंगर में जब गया पोता है तो ऐसे में अकस्मा दनलाब की योग भी बनते हैं और ऐसे लोग कोमल रिट देके भी होते हैं जब ऑनसे किसी का दुक नहीं लिए अपने का डोर जाता है जब किसी मज़बूर इसान को देखते हैं जरुरत को देखते हैं तो फॉरन मदद के लिए त्यार हो जाते हैं आगे बढ़के आते हैं एक तरह से कहना चाहिए साइन ऑफ हुमैनिटी इनके अंदर एक तरह से इंसानियत कूट-कूट के भरी रहती है अब हात में देखें छोटी फिंगर काफी छोटी है एक तरह से सेकंड फैलेज में भी मिड़ में आ रही है तो थोड़ा सा केरलेस जादा होते हैं चीजों को लेकर ध्यान कम देते हैं और यह देखें यहां पर एक गैप होना तो समाज की परवाब बिलकुल नहीं करते हैं ऐसे लोग समाज क्या कहेगा क या नहीं कहेगा उस चीज से इनको कोई मतलब नहीं होता और यह छोटी फिंगर एक तरह से थोड़ा सा अनेलेसिस पावर अनेलिटिकल पावर कम देती है और ऐसे लोग दूसरों की पहचान करना की जो एक क्वालिटी होती है तो उसमें थोड़ा सा यह लोग मात खा जाते हैं और कई बार ऐसा भी होता है कि यह लोग जल्दबाजी में डिसिजन्स लेते हैं और लाइफ में कभी मेजर डिसिजन्स भी जल्दबाजी में ले लेते हैं और बाद में इनको पश्टाना पड़ता है और यह देखें काफी खड़ी लाइन्स हैं तो शोशल सरकल होता है कई बार या इनके काफी जानने वाले लोग होते हैं इस तरह से सरकल काफी बड़ा बन जाता है अब हाथ में देखें गुरु परवत की ओर गुरु परवत यह देखें इतना बड़ा क्रॉस गुरु परवत पर दिखाई देता है तो जैसे सेकेंड मैरेज से लेटेड क्यों होने देगा सक्सस की ओर दिखा रहा है साथ में एपक्स का निशान भी हाथ में है तो यह जरूर सपोर्ट करेगा सेकेंड मैरेज को सक्सस देने में लेकिन फर्स्ट मैरेज में दिककते क्यों आई यह भी एक क्वेशन है जिसको हम आगे डिसकस करेंगे गुरु करेंग ला टूरु में अब्रोछ सक्षाहां के पूद्धत लाइन की तरफ देखना जाए मैरेज लाइन में यहां यहां से देखे तो यह यह जडिवॉर्स ऐर यह जाती हैं ऐसे कि आशलन पीचिने को मिल कुछ फोक नुमा टाइब ब्ही बन रहा है पिक्चर में तो यह सब incompatibility आना problems आना तो यह इस वज़े से divorce का रूब ले लेती है और साथ में देखें मस्टिश करेखा भी जो है इस तरह की problem दर्शाती है यह time period में काफी ज़्यादा दबावरा mental peace खतम हो जाती है इनसान की तो अब हाथ में देखें यहाँ पर शुकरावन दबा हुआ है जब शुकर जीवन में बाधा लेकर आता है कभी तो इंसान जीवनमें अच्छी औचाईयों पह unrestी यहां कभी कभी इंसान जीवनमें ऐसा लगता है खाली पने कुछ नहीं है हमारे पास आज हम बिल्कुल खाली खड़े इस तरह की चीज़ें आती है तो और जब जब शनी परवत दबा होता है तो समझ देना ची इनसान का उसी समय का पीरेड जब वो हाथ दिखा रहा है प्रेसंट पीरेड उसका लो चल रहा है अगर पीरेड अच्छा चल रहा होगा तो ये शु कातारी काम बननी रहे बाधाया रही है परन्तों फिर भी यहां पर एपक्स का चिंड है तो ये इनको काम बनने में सपोर्ट करेगा कभी-कभी होता है जीवन में कुछ ऐसे शन आते हैं कि जब हम परेशान हो जाते हैं हमें लगता है कि कुछ भी नहीं हमारे पास कोई रास सकते हैं अब हात में देखें यहां पर कि यहां पर भागयरेका इस तरह से चल रही है छोटा छोटे इसए बागयरेका की चिंडन भी बन रहे यह पर इस तरह से बन रहा कुछ तो भागयरेका से इस तरह की चीज दिखाई देता है और भाग्य रेखा को खेर हम आगे भी डिसकस करेंगे तो लेकिन ओल्ड एज में भी रुपय पैसे बने रहेंगे अब हाथ में यहां पर देखें और भाग्य रेका थोड़ा सा कमजोर होने की वज़े से भी रुपय पैसे की दिक्कार दे जैसे कि अपने एक वीडियो में दिखाया था तो इस तरह से रेखाएं चेंज भी होती है बल भी लेती है बल पकड़ लेती है और स्ट्रॉंग बनके अपना काम करती है यहां पर देखें तो यह देखें तो यह देखिए अच्छा कासा एपक्स है सूर्य परवत अच्छा होती हैं खाली नी बेटते टाैलेंट कुट-कुटके घणा होता है बहुता होटाएं तो इस उसकी वजह से यह आगे बढते हैं इस तरह से चल रही है और यहां पर यह देखे ट्रेंगल का चिन ने यह देखे ट्रेंगल का चिन ने बन रहा है जब इस सूर्य परवत पर ट्रेंगल का चिन ने बनता है इंसान को मान सम्मान मिलता है कोई ना कोई ऐसी उपलब्धी मान सम्मान मिलता है और जिसकी वज़े से काफी नेम फेम भी बढ़ता है तो यह बहुत अच्छा साइन है सूर्य परवत पर अब यहां पर देखें तो बुद्ध परवत काफी अच्छा स्ट्रॉंग है जब बुद्ध परवत अच्छा स्ट्रॉंग होता है तो बहुत अच्छ इनसान साथ ही साथ इनसान पावर खार है मारा इस दो कुछ है घाल नियुकर बात प echo हुध पॉलाइटली बात करते हैं दोसरों से और यहां पर खड़ी रिखा एंगे इता हैं इस ब्राभा पॉती नियुकर सब्ढ़ ओता है तो लाइफ में कोई consistency अपना काम करने में काफी जादा help इनको मिलेगी इस तरह से supporting lines चल रही है तो ये कोई ना कोई consistency work, healing work, motivational दूर दूर से राहे लेने भी आते होंगे तो इस तरह से हाथ में बुद्ध परवत काफी strong है और ऐसे में कभी-कभी astrology की तरफ भी लोगों का जुकाव होता है जब इतना बुद्ध परवत देखे अच्छा fluffy बुद्ध परवत है काफी ऐसा लग रहा है कि developed बुद्ध परवत कहना चाहिए इसको astrology की तरफ भी जुकाव होता है अब यहां पर देखें मंगल परवत को मंगल परवत काफी ज़्यादा है हिम्मती और सहसी है और ऐसे लोग जीवर में कितनी परेशानी आए हिम्मत और सहस के साथ काम करते हैं और किसी के आगे जुकना पसंद नहीं करते हैं थोड़े ego issues भी देखे जाते हैं अंद्रूनी मंगल अगर हम देखें तो अंद्रूनी मंगल भी developed है ऐसे में इंसान अंदर से भी काफी bold होता है और ऐसे लोगों में थोड़ा सा जैसे कहना ची कि जब दोनों मंगल developed होते हैं तो गुस्सा भी तेज होता है और कई बार गुस्से की वज़े से इनका काम खरा रही है तो तो विदेश से भी लाव मिलता है ऐसे लोगों को विदेश को विदेश यात्राग करते हैं देखे चोटी चोटी ए demonstrates को नेकल नहयं विदेशते बार पने इस इंसी हगार कि इस अब हाथ में देखें यहां पर यह देखें यहां यह देखें यह जो इनकी लाइफ लाइन है यहां से भी यह इस तरह से रेखा का निकलना तो यह विदेश की और इशारा करता है विदेश में जाके रहना विदेश में जाके बसना कुछ इस तरह की चीजों की और इंडिकेशन आ रहा है अब हाथ में देखें, यहाँ पर एक मचली का चिन्न है, यह देखें, यहाँ पर शुक्र परवत के साथ साथ मचली का चिन्न है, जो इनको काफी लाब कराएगा जीवन में, अकस्मा धनलाब के योग बनाएगा, धनकी दिख्कर जो है वो दूर करेगा अब आते हैं, शुक्र परवत की ओर, शुक्र परवत का गहराव अच्छा है, और यह ऐसा लगता है कि यहाँ पर यह जो निशान थोड़े से आ रहे हैं, ऐसा लगता है कि अगर दबा के देखेंगे, थोड़ा दब जाएगा, यानि कि डवलप्ड होते वे भी थोड़ा सा इ इसका जो डवलप्मेंट है, वो कम हो रहा है, वो थोड़ा सा कहना चाहिए कि इसकी फ्लफिनेस कम हो रही है, ऐसे में क्या होता है, कि जब इनसान एक तो मैरिज में प्रॉल्म देखता है, तो शुक्र परवत पर भी आसर आता है, यह शुक्र परवत अगर थोड़ा दब जाए तो मैरिज पर भी असर देता है, चार्म खतम हो जाता है मैरिज से और यह जब इतना डवलप्ड है, तो यह तरह से लग्जिरिस लाइफ देता है, और काफी ज़्यादा इंसान को अच्छा पेंड़ने होने का शौकीन बनाता है, जैसे लेडीज होती है, जोल्री है, इस तरह की चीज़ों का शौक रखती है। और कि यह लाइफ में उत्साहा की कमी आ जाती है थोड़ा सा लगता है कि मैं अकेला पन आता है अकेले पन की विज़े से उनकी जो इच्छाएं हैं वो मरने लगती है अपनी इच्छाओं को खुदी दबा ले जाती है अब हाथ में देखें तो यहां पर चलें अंगूटे की ओर यह देखें अच्छा मासल और बढ़िया अंगूटा है और पीछे की ओर इंकलाइंड भी हो रहा है तो ऐसे लोग वो बड़े अज़ेस्टेवल नेचर के होते हैं दूसरे ने जब जो जैसा कहा अज़ेस्ट भी कर लेते हैं और देखा जाये तो विल पावर काफी स्ट्रॉग है और लॉजिक पावर भी अच्छी कासी है और यात्रों की रेखा भी अच्छी कासी है तो इस तरह से देखें तो हात में अंगूठा काफी अच्छा मजबूत है और यहां पर देखें एक दूसरी पिच्चर लेते हैं एक यहां पर चक्र का निशान भी है चक्र का निशान जब हम उठे में होता है तो इनसान को फेम भी दिलाता है ऐसा नहीं है कि इनसान सिर्फ आया जिन्दगी में और रहा और पिर चला गया कुछ ना कुछ नेम फिर्म कमा के जाता है यहाँ पर देखिए इसमें कि इस तरह से यह अपका चिन बन रहा है तो हो ना हो कोई अपने एक ऐसा टैलेंट होगा जिसके बल्बूते पर जीवन में काफी आगे भी बढ़ेंगी अब चलते हैं लाइन्स कियो कि देखें लाइन्स क्या कहती है हाथ में देखें तो लाइन्स में यहाँ पर यह देखें 33, 35 के आसपास काफी गहरा कट है और हाथ में देखें तो लेकिन उन्नती की रेखा भी दो बड़ी अच्छे-च्छी आ रही है यहां पर देखें तो यह भी कट आ रहा है, तो यह कुछ mental tensions परिशानियां दिखाता है, समय समय पर रहू रेखा का attack होना एक परिशानी की निशानी दिखाता है, इनसान परिशान रहने लगता है, कि खचे कब पूरे होंगे, कैसे होंगे, और मैं लाइट में आगे क्या होग लेकिन आगे आने वाली जो रेखाए हैं, उनको अगर उपाय करे जाएं, तो उनका असर काफी हद तक minimize किया जा सकता है, तो उसके लिए हम उनको उपाय बताएंगे, जिससे कि यह रेखाओं का असर कम हो, और उनकी लाइफ में थोड़ी शान्ती आए, और अगर हम इस रे एक है यह 45-47 के आसपास, तो यह भी बहुत लाब कराएगी, अब देखे हाथ में एक छोटी सी रेखा और आ रही है, यहां पर, यह इतनी लंबी रेखा आ रही है, उसके साथ एक छोटी सी रेखा इस तरह से और आ रही है, तो यह भी एक प्रोग्रेस की लाइन आई होगी तो 40 के आसपास आते आते इनको काफी अच्छा टर्निंग पॉइंट एक लाइफ में मिलेगा, और देखें लाइफ में आगे तो काफी स्मूध है, आगे कोई दिक्कत नहीं है, किसी तरह की कोई परिशानी नहीं है, लाइफ में अब देखते हैं इनकी भाग्य रेखा की चली और डिम की बाग्य रेखा, यहां से चली, फिर यां चली, और यहां पर डिमनिश हो रही है, फिर आगे चली तो यह जो 35 का 50 का मिटल एडिया है, इस पर थोड़ी सी डिमनिश हो रही है, तो उपाय करे जाएं तो यह स्ट्रॉंग हो जाएं कि यहां पर अच्छी कासी आ रही है फिर उसके बाद 35 के आसपास यह देखी कट्स आ रहे हैं फिर चली 38 के आसपास फिर एक 46-47 के आसपास कट है अधरवाइस बीच में इसदम स्मूध है और यह कट इतना गहरा नहीं है तो हो सकता है कि कोई ऐसा खर्चा करें छोटा मोटा लेकिन कोई बड़ा नुकसान या कोई बड़ी परिशानी नहीं है जो पड़ी परिशानी है वो 32 के आसपास दिखाई देती है 32-33 के आसपास जरूर कोई बड़ा खर्चा, mental tension परिशानी या loss कुछ इस तरह का रिफ्लेक्ट करती है तो भागय रेका का कमजोर होना भी एक कारण है जिसकी वैसे financial problem आती है और हाथ में देखें तो यह देखें आगे ओल्ड इज में भी अच्छी कासी बागय रेका है तो एक तरह से देखा जाए 46 के बाद दिक्कत नहीं आएगी अब हाथ में देखें तो मस्तिष्क रेखा की और मस्तिष्क रेखा अच्छी कासी बड़ी इस तरह से चल रही है अब जैसे की प्रशन था कि सेकंड मैर अगर सक्सस्फुल होती है तो रेखा एक स्टेग्नेंसी के साथ चलती रहती है जैसे की फ्लो के साथ चल रही है लेकिन अगर दिक्कत आनी होती है तो इंसान की रेखा इस तरह से नीचे की और गिर जाती है और फिर वो उठती नहीं उसमें ऐसे ना तो कोई ब्रांच निक इस तरह से रेखा चल रही है और यह नीचे की और रेखा का आना थोड़ा सा इमेजिनेशन पावर को बढ़ाता है थोड़ा सा रिप्रेशन भी देता है इंसान के मन में थोड़ी से लेके 30, 32 के आसपास काफी टेंशन भरा दिखाता है और उसके बाद अगर हम देखें दीरे दीरे जैसे जैसे 40 की तरफ आएंगी और आगे बढ़ेंगी तो चीजने स्मूध होने लगेंगे और क्रियेटिविटी बढ़ेंगी जो इनका टेलेंट है चाहें वो देखिए शायद एस्ट्रोलोजी अगर करती है या कोई भी किसी तरह से कुछ भी अपना जो भी इनका प्रफेशन है तो वो एक तरह से उसको बढ़ाएंगी उसमें बढ़ातरी होगी काफी जादा जब इत कोशिश करके और मैं कहना ची कि सफल भी होता है अब हाथ में चलें हिर्दे रेखा की और हिर्दे रेखा इस तरह से चलती भी आगे गुरू परवत तक जाती है जब गुरू परवत तक जाती है तो ऐसे लोगों का दिल बहुत बड़ा होता है थोड़ से आधर्श्वादी होते हैं ऐसे लोगों थोड़ा सा रूल रेगुलेशन के साथ जीना पसंद करते हैं और एक बार ना कह दिया तो ना हां कह दिया तो हां कुछ इस तरह की सोच भी होती है यह देखे छोटे-छोटे से इस तरह से यह ब्रांचिस निकल रही है तो ऐसे में इनसान को और जीव अब चलते हैं लेफ्ट हैंड में की लेफ्ट हैंड क्या कहता है अगर दोनों हाथों में विवार एका में फोक हो या दोनी हाथों में विवार एका नीचे की ओर जुग जाए या कटी-फटी हो तो विवार धूसरा भी संभव दूसरा विवार भी अच्छा नीं माना जाता है यह आ पर देखें तो इस हाथ में से यह डेकी तो बहुत अचला है तो बुद्धी का लैवल काफी शार्प होता है और दोनों हातों में इतनी अच्छी का पर न फॉन वेखल uhunk, लेकिन यह पर connect तो काफी रेखाओं का जालसा हमें दिखाई देता है, काफी कट्स, क्रॉस्स, यह नेगेटिविटी इस त्राइप की चीज़ें दिखाई देती है, जिसके एंको थोड़ा अजिएक बंठाइशन का जाहिए और यहां पर की बंड़ेखा बन रही हैं लेकिन ते कितने कट्स हैं, अगर अगर मैं इसको देखे हैं तो यह देखे हैं, बार-बार कट्ना यहों का सामना करना, अगर बार बार इस तरह की चीज़ें दिखाई देती है, शूर्य परवत भी कुछ खास चिन्न नहीं दिखते रेखाओं का जालसा देखता है और लेकिन हाँ यहाँ पर देखें इस हाथ में अच्छा कासा है यह की और इंडिकेशन करता है या कोई चिकित्सा पद्धिती या कोई हीलिंग पावर मोटिवेशनल स्वीकर इस तरह की चीज यहाँ पर यह कितनी लंबी रेखा है तो यह अपना कोई बिजन्स इसकी और इशारा करता है और देखें यहाँ पर एक मशली का चिनन भी है जो इनको काफी यात्राएं भी करवाएगा और भागय रेखा का पॉइंट भी हिदर चंदरपरवत की और होना भी ल हीधेश यात्रा की और इशारा करता है वदेश में सेटल्मेंट वदेश यात्रा की और इस तरह से इस तरह के settlement की और इशारा कर रहा है और हात में देखें यहां पर भी शनी परवत दबा हुआ है अगर हम दोनों हातों का comparison करें राइट है राइट है राइट हैं में cuts and crosses नहीं है यानि थोड़ी clarity है इतनी negativity नहीं है जितनी की left hand में देखती है यानि की past से better future है दोनों हातों का comparison करने का हमारा motive यह है कि हम यह देखते हैं कि क्या आपका past ज्यादा अच्छा था कि future ज्यादा अच्छा है अगर आपका कई बार होता है कि लोग देखते हैं कि हमारा बच्पन तो बहुत अच्छा रहा लेकिन अब हम उतने अच्छे नहीं रहे अब हम उतने well to do नहीं है तो ऐसे मैं समझना ची कि left hand उनका बहुत अच्छा होगा right hand उनका बढ़िया नहीं होगा राइट हैं डाउन होगा negative की और और इनसान कहता है कि मेरा बच्पन बहुत बढ़िया नहीं था या अभी तक पास्ट मेरा बहुत अच्छा नहीं लेकिन आज मैं बहुत अच्छे में हूँ या आगे जैसे future उनका बहुत अच्छा होता चला जाता है वो इसलिए होता है कि right hand बहुत अच्छा होता है तो इसलिए हमने देखा कि left hand में रेखाओं का जाल भी है कुछ खास हमें कोई चिन्न भी दिखाई दिया अच्छा जैसे कि हमने right hand में देखे तो right hand में परवत भी काफी उभार लिये में अच्छे चिन्न है तो right hand इनको काफी rise कराएगा जीवन में अपने talent के बल्बूते पर आगे भी बढ़ेंगी और लेकिन और भी जो हमने चीज़ां देखी जो problems हैं वो उपाय करने से solve हो जाएंगी चाहे वो बाग हैंड का अनलिस दन्यवाल